Hello everyone, welcome back to my channel. मैं लेके आई हूँ कुछ यूनिक से टिप्स एंड tricks जिसे देखने के बाद आपकी सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, कोई भी टिप्स को बिल्कुल मिस ना करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला टिप्स कौन सा है। तो देखिए मैंने लिया है इस तरह के रजाई का जो खोल होता है वही लिया है। और हम क्या करते हैं, सर्दियाँ जाने के बाद धो के रख देते हैं और फिर हमें अगली सर्दी में ही हम इसका यूज़ करते हैं। तो क्यों ना हम अभी इसका यूज़ करें। तो देखिए आपका ये जो बेडशीट होता है, कवर होता है, तो ये एकदम देखिए सेफ ही रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और इसको हम हर बार यूज़ भी कर पाएंगे। तो चलिए कुछ ऐसा ही मैं आइडिया बताने वाली हूँ और आपको इसके लिए लेना है दुपट्टा। तो इस तरह का दुपट्टा देखिए मैंने डबल करके ले लिया है और जैसे हम नॉर्मल समेटते हैं वैसे ही आपको समेट लेना है इस रजाई के खोल को। और फिर आपको देखिए इस तरह से थोड़ा सा राउंड कर लेना है। राउंड करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए दुपट्टे के साथ देखिए लेके इसको इस तरह से राउंड करना है। तो आप देख पाओगे कि ये कितने अच्छे से देखिए कवर हो रहा है। और अब हम क्या करेंगे, जो भी इसकी जो लास्ट वाला जो हिस्सा है इसको हम देखिए थोड़ा फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ, क्योंकि इसमें डोरियाँ निकली हुई है तो वो बिल्कुल भी हमें दिखानी नहीं है। और इसको इस तरह से करके और अच्छी से फिनिशिंग के साथ हम इसको देखिए पैक कर देंगे इस तरह से। तो देखिए पैक करने के लिए आप चाहे तो डोरी ले सकते हो या फिर आप देखिए पुराना सॉक्स भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पुराना सॉक्स लिया है और इससे देखिए मैंने दो पट्टियाँ कट कर ली है। दोनों साइड में हमें इसको बांधना है अच्छे से टाइट करके। तो दोनों साइड में हम इस तरह से ही बांधेंगे और बांधने के बाद देखिए ये कितना ब्यूटीफुल लगा है। दोनों साइड में देखिए मैंने फ्लावर का लुक दे दिया है और अब ये अच्छे से देखिए पैक भी हो गया है और ये हमारा देखिए मसन बन के तैयार है। आप चाहे तो इसको पिलो बोल सकते हो, कुशन बोल सकते हो। देखने में कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें। अगला टिप मेरा देखिए दूध के बर्तन को लेके होगी। दूध हम गर्म करते हैं तो इस तरह से ये पूरा लग जाता है, फिर हमें बहुत मुश्किल होती है इसे साफ़ करने में। तो देखिए आपको क्या करना है, दूध आप डाल रहे हो उसी बर्तन में देखिए आपको क्या करना है, घी लगा लेना है पूरे में, तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अगले टिप को देख लेते हैं। अगला टिप मेरा होगा देखिए लहसुन को लेके। लहसुन छीलना सभी लेडीज़ को बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है और देखिए आज मैं कुछ ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिसके थ्रू आप बहुत ही आसानी से देखिए लहसुन को छील पाओगे। क्या होता है कि ये जो लहसुन होते हैं हम इस तरह से देखिए छीलते हैं तो इसका छिलका बहुत ही मुश्किल से निकलता है और हाथ में भी देखिए हमारे बदबू सी आने लगती है। तो देखिए इसके लिए मैं एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगी। आपको क्या करना है, देखिए गैस के ऊपर इस तरह से रख लेना है लहसुन को, जितना भी आपको लहसुन छीलना है थोड़ा सा ही जलाना है और देखिए ऊपर का जो छिलका है वो देखिए इतना सा ही आपको जलाना है। क्या होगा कि ये एकदम अच्छे से कड़क हो जाएगा। और लहसुन को देखिए आपको इस तरह से मसलना है दोनों हाथों में लेके और आप देख पाओगे कि लहसुन देखिए कितने अच्छे से ये निकल रहा है। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स, जितना चाहे आप इस तरह से लहसुन को छील सकते हो।
तो देखिए, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लग रही है, आसानी से देखिए इसकी कलियाँ आ रही है तो बहुत ही यूज़फुल है। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और चलिए अगले टिप्स को देख लेते हैं। अगली टिप मेरी देखिए मसाले को लेके होगी। जब भी हम सब्ज़ी छोंकते हैं तो कभी कभार क्या होता है कि इसमें देखिए मसालों में सीलन आ जाती है। तो देखिए इसका सोल्यूशन इसी में आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, लेना है थोड़ा सा नमक और थोड़ा थोड़ा करके सभी मसालों में ये डाल देना है। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स, अगर आपको ये पसंद आए तो ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अगले टिप को देख लेते हैं। अगला टिप हमारा बहुत ही यूज़फुल है। तो देखिए आपको लेना है टेलकम पाउडर, कोई सा भी आप पाउडर ले सकते हो और आपको अब डालना है हल्दी। तो जितना आप पाउडर डाले हो उसका आधा आप हल्दी पाउडर डाल दीजिए और डालने के बाद आपको अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। और अब हम देखिए इसका कैसे यूज़ करेंगे। क्या होता है कि अभी गर्मियाँ हैं, गर्मियों के टाइम में चींटियाँ बहुत आती है किचन में या फिर मिठाई में भी लग जाती है। तो उसके लिए आपको बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स। आपको क्या करना है, इस तरह से बना के रख लीजिए और जब भी देखिए आपकी इस तरह की कोई मिठाई की डब्बी हो या फिर खाना वाना हो जाता है उसके बाद में आप देखिए इस तरह से डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स ये आपको रात को करना है, जब भी आप फ्री हो जाओ किचन से तब आपको करना है, क्योंकि अगर ये थोड़ा लगा रहेगा तब ये असर करेगा, नहीं तो हम किचन में बार बार में काम करेंगे तो ये फैल जाएगा और हमारे खाने में भी मिक्स हो जाएगा। तो बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है। इस तरह से आप देखिए पूरे में जहाँ पर भी चींटी आ रही है वहाँ पे आप ये लगा दीजिए। तो अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए अगले टिप को देख लेते हैं। अगले टिप मेरे देखिए कुर्तियों को लेके होगी। इस तरह की जो पुरानी कुर्तियाँ होती है हम क्या करते हैं, कोई बैग वैग में डाल के रख देते हैं, जिससे क्या है भीड़ होने लगती है। तो देखिए आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है कि कुर्ती को देखिए नीचे से अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है इस तरह से। करने के बाद आपको लेना है कुशन और इसके अंदर देखिए इस तरह से डाल देना है।
करने के बाद आपको लेना है कुशन और इसके अंदर देखिए आपको डाल देना है।
डालने के बाद देखिए इसकी जो दोनों बाजू है वो हम देखिए इसके अंदर डाल देंगे इस तरह से।
और अब हम क्या करेंगे देखिए।
तो देखिए दोनों बाजू को इस तरह से हमें अंदर की तरफ कर देना है। देखिए ये बहुत ही आसानी से हो जाता है इस तरह से। और अब हम देखिए गले को भी अच्छे से बिठा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमें पूरी कॉर्नर को अच्छे से फिनिशिंग के साथ करना है ताकि देखने में सुंदर लगे ये। और अब हमें क्या करना है, पीछे का जो ये है इसको भी हमें पैक करना है। तो देखिए ऊपर का जो ये पार्ट हमने फोल्ड किया था वो फिर से इसको निकाल लेंगे। निकालने के बाद देखिए इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे फिर से। तो आप देख रहे हो, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो सेम आपको ऐसे ही करना है। और करने के बाद अब आप देख पा रहे हो कितना बढ़िया देखिए ये बन के तैयार है। जितना आप कुर्ती अच्छा लोगे उतना ही आपका ये कुशन कवर अच्छे से बन जाएगा। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अगर आपको ये तरीका पसंद आए तो ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अगले टिप को देख लेते हैं। अगला टिप हमारा होगा देखिए पर्दों को लेके। तो देखिए पर्दे हम हर बार तो अलग-अलग नहीं लगा सकते, तो कुछ मैं ऐसा आपको आइडिया बताने वाली हूँ जिससे क्या है आपका पर्दा एक नया लुक देंगे। तो देखिए आपको क्या करना है, ये जो पर्दा है इस तरह से देखिए आपको जो प्लेट बन रही है उसको इस तरह से देखिए कर लेना है। और देखिए आपको लगा देना है इसमें एक क्लेचर, जो आप जो बड़े पिन होते हैं जो हम साड़ी में यूज़ करते हैं वो वाले पिन लगा देना है। और आप देखिए, आप देख रहे हो कितना ये ब्यूटीफुल लग रहा है। इस तरह से लगाने से पर्दे का लुक देखिए यूनिक सा लग रहा है। इस तरह से देखिए हम एक अलग डिज़ाइन बना सकते हैं पर्दे में। और मैंने देखिए छोटा ये पिन लिया है, आप चाहे तो बड़ा भी ले सकते हो और भी ज़्यादा सुंदर लगने वाला है पर्दा। तो इस तरह से देखिए मैंने आपको बताया है कि आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो। और देखिए एक और तरीका मैं आपको बताऊंगी, ये भी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो देखिए आपको क्या करना है, लेना है चूड़ियाँ। चूड़ियाँ लेने के बाद देखिए आपको इस तरह से पर्दे में डाल लेना है और एक लेना है आपको रबड़ बैंड। तो इस तरह से देखिए आप ये लगा दीजिए। तो देखिए हमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और आसानी से देखिए ये लग जाता है। तो देखिए लगाने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से देखिए हम एक पर्दे में तीन तीन चूड़ी लगाएंगे और देखिए लगाने के बाद आप देख पा रहे हो कितना सुंदर इसका लुक आया है। तो इस तरह से देखिए हम थोड़ी सी मेहनत के ज़रिए अपने रूम को अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करें। और आज की इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा usefultips कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप मेरी इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हो ये मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे जो भी वीडियो डाले वो आपके नोटिफिकेशन में आए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।